कहानी शुरू होती है एक रेगिस्तान को दिखाते हुए। बहुत से लोग यहाँ पर इलीगली कुछ नायाब मकड़ियों को पकड़ने के लिए आए थे। ये जहरीली मकड़ियाँ हर जगह से नहीं मिलती। इन्हें पकड़ना या पालना इलीगल था और इलीगली ही इन्हें बेचने पे इन लोगों को बहुत से पैसे मिलने वाले थे। काफी देर ये लोग सहरा में इधर उधर फिरते हैं और आखिर फिर इस ग्रुप के एक आदमी को एक पत्थर के नीचे इन मकड़ियों का घर नजर आ ही जाता है। वो आवाज लगाकर अपने साथियों को मकड़ियों के मिलने के बारे में बता चुका था। सभी एक्साइटेड होकर भागते हुए यहाँ पे आते हैं। रेत में बने इस सिंक होल में यानी मकड़ियों के घर के अंदर ये एक खास किस्म का स्प्रे करते हैं। तो उसके कुछ देर बाद ही धड़ाधड़ वो काली मकड़ियाँ अपने होल से बाहर निकलने लगी थी। इन्हीं मकड़ियों में से एक मकड़ी इन्हीं के ग्रुप के एक साथी के ऊपर हमला कर देती है, जिस मकड़ी के काटते ही वो बुरी तरह तड़पने लगा था। ये ग्रुप वाले अपने साथी को बचाने के बजाय यहाँ मकड़ियाँ जमा करते रहते हैं, जिसके बाद वो अपने तड़पते हुए साथी को मारकर यहाँ से जा चुके थे। सीन कट होकर हमें France में Kaleb नामी एक लड़के को दिखाया जाता है। Kaleb इस टाइम चोर मार्केट में था, जहाँ लोग अपना चोरी किया हुआ सामान बेचा करते थे। ऐसे हम अंदाजा लगा सकते हैं कि वो भी एक चोर ही है। यहाँ वो अपना चोरी किया हुआ सामान बेचने के बदले डीलर से कुछ कीमती ज्वेलरी खरीदने की बात कहता है। ज्वेलरी खरीदने के बाद Kaleb को इसी शॉप पे वो स्पाइडर भी नजर आ जाती है, जिसे पिछले सीन में उन आदमियों ने सेहरा से पकड़ा था। Kaleb जिससे कीड़े मकोड़े पालने में बहुत इंटरेस्ट था, वो इस मकड़ी को देखते ही समझ आता है कि ये जरूर बहुत नायाब है, इसीलिए वो इस मकड़ी को भी खरीद चुका था। ये सब खरीदने के बाद Kaleb अब अपनी बिल्डिंग में आ चुका था। उसका फ्लैट काफी ज्यादा खराब हालत में था, जिसे उसकी बहन ठीक कर रही थी। हमें पता चलता है कि कुछ ही टाइम पहले Kaleb की मोम की डेथ हो चुकी है, जिसके बाद से वो और उसकी सिस्टर यहाँ अकेले रहते हैं। Kaleb अपना सामान अपने रूम में रखने के बाद नीचे स्टोर में आ जाता है, जहाँ उसने बहुत से शूज रखे थे। वो यहाँ जूते ही चेक कर रहा था कितने में उसका फ्रेंड एक साइकिल चुरा कर ले आता है। Kaleb खुद भी एक चोर था, लेकिन वो अपने दोस्त की इस चोरी पे बहुत गुस्सा हुआ, क्योंकि उन्होंने डिसाइड कर लिया था कि अब से वो कोई गलत काम नहीं करेंगे। वो सब चोरी चकारी छोड़कर अपना बिजनेस करेंगे और ईमानदारी से पैसा कमाएंगे। अभी भी उसे काफी सारे जूतों के ऑर्डर मिले थे। वो अपने ऑर्डर ही कलेक्ट कर रहा था कि तब वो देखता है कि एक कस्टमर का शू बॉक्स खराब हो गया है। खराब शू बॉक्स के अंदर तो ऑर्डर नहीं दे सकता था, इसीलिए वो घर से एक नया शू बॉक्स लेने जाता है। घर आते ही वो देखता है कि उसके रूम की इलेक्ट्रिसिटी बंद और ये देख उसका दिमाग खराब हो जाता है कि रूम की लाइट्स बंद करना समझो एक बहुत बड़ा जुर्म था, क्योंकि वहाँ उसने बहुत से इंसेक्ट्स यानी कीड़े मकोड़े पाले थे जो बिना लाइट के कम टेम्परेचर में मर जाते। Kaleb अपने सिस्टर से कहता है, यार तुम ये सब क्यों करती हो, क्या जरूरत थी मेरी रूम की लाइट बंद करने की। जवाब में वो कहती है, तुम्हें पता है इलेक्ट्रिसिटी बिल्स कितने आ रही हैं, सारी लाइट्स तुम्हारे कमरे में ऑन रहती हैं, बिल्स कौन देगा, कहाँ से पैसे आएंगे, कुछ सोचा है तुमने? वैसे भी ये कीड़े मकोड़े हमें कुछ नहीं देने वाले। जवाब में वो अपनी बहन से कहता है, यार सोचा था मैंने, मैंने अपने जूतों का बिजनेस स्टार्ट किया है, वहां से पैसे आएंगे, हम सब मैनेज कर लेंगे। लेकिन उसकी बहन को उसकी बातों पे कोई एतबार नहीं था। Kaleb अब अपने रूम की लाइट ऑन करता है और अपने सभी इंसेक्ट्स को चेक करता है। वो यहाँ अपनी नई लाई हुई मकड़ी को भी एडजस्ट करने की कोशिश करता है, लेकिन उसके लिए यहाँ कोई खास जगह नहीं थी, इसलिए अब जो टूटा शू बॉक्स उसके हाथ में था, Kaleb उसी के अंदर उस मकड़ी को रख चुका था। ये सब करने के बाद वो चला जाता है अपनी मॉम की फ्रेंड की पार्टी में। अपनी मॉम के मरने के बाद वो इन्हें अपनी मॉम ही समझता था। ये लेडी भी Kaleb से बहुत प्यार करती थी और आज जो Kaleb ने इयररिंग्स खरीदे थे वो भी इन्हीं के लिए थे। वो Kaleb से कहते हैं तुम सुधर रहे हो, अच्छी बात है, अगर तुम्हारी मॉम आज जिंदा होती तो वो बहुत खुश होती। खैर ये लोग अब मस्ती करते हैं, डांस करते हैं और रात में Kaleb वापस घर आ जाता है। अब जैसे ही वो स्पाइडर उस मकड़ी को देखने के लिए शू बॉक्स खोलता है तो मकड़ी उसमें थी ही नहीं। उसे लगा कि वो मकड़ी भाग गई होगी और ये सोचकर उसे दुख भी हुआ क्योंकि उसने काफी ज्यादा पैसे देकर वो मकड़ी खरीदी थी और इससे भी बड़ी बात कि वो बहुत ही नया, बहुत ही रेयर थी। खैर अब वो इसी बॉक्स में ही रखे हुए शूज को उठाकर नए बॉक्स में पैक करता है और अपने कस्टमर को ऑर्डर डिलीवर करने के लिए बिल्डिंग के नीचे आ जाता है। यह ऑर्डर उसे उसी की बिल्डिंग में रहने वाले एक आदमी ने दिया था। Kaleb को ये जूते कस्टमर को देते हुए इस बिल्डिंग का ऑनर देख लेता है। वो हमेशा से ही Kaleb पे शक किया करता था कि जैसे वो इलीगल काम करता हो, इसीलिए उसका ज्यादा टाइम Kaleb पर नजर रखते हुए गुजरता था। लड़का शूज लेकर अपने घर आ जाता है और जैसे ही उन्हें ट्राई करने के लिए पहनता है तो उसे शूज के अंदर कोई अजीब गरीब चीज फील हुई। उसके अंदर बहुत बड़ी सी स्पाइडर थी। शुक्र था कि उस स्पाइडर ने उसे काटा नहीं। असल में Kaleb ने तो अपनी तरफ से स्पाइडर शू बॉक्स में रख दी थी, लेकिन वो स्पाइडर इस शूज के अंदर चली गई थी जो शूज दूसरे बॉक्स में रखकर Kaleb इन्हें दे चुका था। ये आदमी अब जैसे ही शू को झाड़ता है तो उसमें से एक के बाद एक बहुत सारी स्पाइडर्स निकलती है। यानी स्पाइडर ने शूज के अंदर अपने बच्चे भी दे दिए थे। ये सारी स्पाइडर्स इस आदमी को काट लेती हैं। इस आदमी का जिस्म अचानक से सुन्न हो जाता है। वो अपने आप को बचाने के लिए भी कुछ नहीं कर पाया था और कुछ ही देर में उसकी मौत हो गई थी। घर पे अभी तक Kaleb बहुत ज्यादा परेशान था। Kaleb के सिस्टर और उसके फ्रेंड्स जो इस घर को सेट कर रहे थे, जब वो उसकी परेशानी पूछते हैं तो Kaleb यहाँ साफ साफ उन्हें बता देता है कि वो एक जहरीली स्पाइडर यहाँ लेकर आया था जो गलती से उससे गुम हो गई है और अगर वो स्पाइडर किसी को भी काट गई तो उसकी मौत हो सकती है। अभी ये लोग बातें कर रहे थे कि तभी ये नोटिस करते हैं कि जिस आदमी को Kaleb ने वो शूज भेजे हैं उस आदमी के अपार्टमेंट के बाहर उसका डॉग जोर जोर से भौंक रहा है। ये चेक करने के लिए उसके घर जाकर दरवाजा नॉक करते हैं, लेकिन बार बार दरवाजा नॉक करने पर भी वो आदमी कोई रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा था। शोर से आसपास के लोग भी इकट्ठे हो जाते हैं पर वो आदमी दरवाजा नहीं खोलता। ये लोग अब पुलिस को यहाँ बुला चुके थे। पुलिस जैसे ही दरवाजा खोल के अंदर जाती है तो इन्हें उस आदमी की डेड बॉडी मिल रही थी। पुलिस जैसे ही दरवाजा खोल के अंदर जाती है तो सामने उस आदमी की डेड बॉडी पड़ी थी, जिसे देखकर सभी घबरा चुके थे। इस बिल्डिंग का ऑनर जिसने Kaleb को इस आदमी को शूज देते हुए देखा था, वो पुलिस से गुस्से में कहता है कि जरूर Kaleb ने ही उसे कोई ड्रग दी है जिसकी ओवरडोज से वो मारा गया, पर ऐसी कोई बात नहीं थी। पुलिस बताती है कि उसकी मौत जहरीले स्पाइडर्स के काटने से हुई है।
पाँच से दस मिनट के अंदर अंदर इस पूरी बिल्डिंग पर कर्फ्यू लगा दिया जाता है, यानी पुलिस ने इस पूरी बिल्डिंग को सील कर दिया है। अब ना तो किसी को इस बिल्डिंग के अंदर आने की इजाजत है, ना ही बाहर जाने की। और ये बात जानकर सभी लोग गुस्से में आ चुके थे कि बहुत से लोग तो यहाँ रहते भी नहीं थे। इनके ठोकर हम इसी बिल्डिंग में एक सफाई करने वाली लेडी को देखते हैं। जिस वक्त वो एटिक की सफाई कर रही थी, अचानक उसे वहाँ पे बहुत से स्पाइडर्स और स्पाइडर वेब यानी जाले नजर आते हैं। वो अपनी गॉड से स्प्रे निकालती है और इन सारे स्पाइडर्स को यहाँ मारना शुरू कर देती है। लेकिन देखते ही देखते एक बहुत बड़े साइज का स्पाइडर उसके मुंह पे हमला कर चुका था। हमले के बाद उस औरत के साथ क्या हुआ ये नहीं दिखाया गया। यहाँ Kaleb की बहन जब वॉशरूम में थी तब वेंटिलेशन के अंदर से भी बहुत सी मकड़ियां निकल आती हैं। इस मकड़ी को देखकर वो इतना ज्यादा घबरा जाती है कि जोर से चीख मारती है। यहाँ उसकी हेल्प करने के लिए उसके दोस्त आते हैं। वो उसे वॉशरूम से बाहर निकाल चुके थे। ये लड़का पहले इस बड़ी सी स्पाइडर को पकड़ना चाहता, लेकिन जब वो इस सब में कामयाब नहीं हुआ तब वो स्पाइडर को मार देता है। ये लोग वेंटिलेशन का पाइप खोलते हैं तो वहाँ अब बहुत सारी स्पाइडर्स थी जो देखते ही देखते वहाँ फैलने लगी थी। इससे पहले कि वो वॉशरूम से निकलकर पूरे अपार्टमेंट में फैल जाती, ये लोग वॉशरूम को सील कर देते हैं। Kaleb हैरान था। वो इन्हें बताता है कि ये सेहरा की मकड़ियां हैं। कम टेम्परेचर में इनका बच्चे देना तो दूर, इनका जिंदा रहना भी मुश्किल था, लेकिन पता नहीं कैसे उसने इतने बच्चे दे दिए। अब ये सब डिसाइड करते हैं कि अगर यहाँ रहे तो मर जाएंगे, इन्हें किसी तरह इस बिल्डिंग से बाहर निकलना होगा। पर Kaleb यहाँ से जाने को तैयार नहीं था। वो कहता है कि ये बहुत बड़ा खतरा है, हमें यहाँ रहकर यहाँ के लोगों को इस खतरे से अवेयर करना चाहिए ताकि वो लोग भी अपनी जान बचा सके। लेकिन ये लोग Kaleb की बात नहीं सुनते और आधे से ज्यादा लोग इस बिल्डिंग से बाहर निकलने की कोशिशों में लग जाते हैं। लेकिन बिल्डिंग पे तो कर्फ्यू लगा था। यहाँ Kaleb और उसका वो दोस्त जिन्होंने इस बिल्डिंग में ही स्टे करने का फैसला किया था, वो पूरी बिल्डिंग का विजिट करके चेक करते हैं और दर्दनाक हकीकत इन्हें ये पता चलती है कि वो स्पाइडर्स बहुत बड़ी तादाद में पूरी बिल्डिंग में फैल चुके थे और उन्होंने ही बिल्डिंग में रहने वाले काफी सारे लोगों को भी मार डाला था। दोनों ही घबरा कर अपने अपार्टमेंट में वापस आ जाते हैं। यहाँ आकर वो देखते हैं कि इनका ग्रुप भी वापस आ चुका था क्योंकि उन सभी को इस बिल्डिंग से बाहर जाने का कोई रास्ता नहीं मिला। वो लोग इस अपार्टमेंट में ही थे कि तभी इस बिल्डिंग का ऑनर यहाँ जाता है क्योंकि उसे लग रहा था कि सबके पीछे Kaleb है। ये लोग दरवाजा खोलते हैं तो वो आदमी आयरन रॉड लेकर Kaleb और उसके दोस्त के ऊपर हमला कर देता है। वो पुलिस को ये प्रूफ देना चाहता था कि सबके पीछे Kaleb है, इसीलिए वो उनकी घर की तलाशी लेने वाला था। ऐसे में वो Kaleb के रूम के साथ साथ वो वॉशरूम भी खोल देता है जिसमें बहुत सी स्पाइडर्स थी। उन स्पाइडर्स को बाहर निकलता हुआ देखकर ये लोग अपनी जान बचाकर इस अपार्टमेंट से बाहर आकर इस अपार्टमेंट को लॉक कर देते हैं क्योंकि वो भी अब खतरे से खाली नहीं रहा था। अपार्टमेंट के अंदर जो लड़का गया था ये स्पाइडर्स अब उसे भी मार चुकी थी और उसकी मौत देखकर ये सभी बहुत ज्यादा घबराए हुए थे। यहाँ Kaleb को याद आता है कि इस बिल्डिंग से बाहर निकलने का एक रास्ता पार्किंग लॉट भी है, लेकिन जब ये लोग पार्किंग लॉट की तरफ जाते हैं तो वहाँ पर भी बहुत बड़े बड़े स्पाइडर्स ने अपने जाले बनाए हुए थे। इन्हें अगर इस जगह से बाहर जाना था तो लाइट ऑन रखनी थी, लेकिन पार्किंग लॉट की लाइट के तो सेंसर्स थे, वहाँ से जो कोई भी गुजरता था तो लाइट सिर्फ एक मिनट के लिए ऑन रहती थी।
लाइट ऑन करके ये लोग बिना आग किए तेजी से आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन इस सब में Kaleb की सिस्टर पीछे रह जाती है। इससे पहले कि स्पाइडर्स उसे काट लेती, उसके पास एक लाइटर था जो जलाकर वो यहाँ से आगे आने में कामयाब हो चुकी थी। बेसमेंट के दरवाजे तक पहुँचते हुए इन्हें पता चलता है कि ये दरवाज़ा भी सील था। ये लोग बहुत खटखटाते हैं लेकिन पुलिस उनके लिए ये दरवाज़ा नहीं खोलती। कुछ देर बाद वहाँ पे पुलिस के जरिए जहरीली गैस छोड़ी जाती है, जिसका मकसद था इस बिल्डिंग में मौजूद हर जिंदा चीज, चाहे वो इंसान है, मकड़ियाँ या कोई भी जिंदा चीज, उन सभी चीजों को मार देना। इस स्प्रे को देखते हुए Kaleb अपने दो साथियों के साथ जाकर एक कमरे में छुप जाता है, क्योंकि इनका चौथा साथी भी यहाँ मारा गया था। काफी टाइम ये लोग यहीं गुजारते हैं और फिर पुलिस की तरफ से ये दरवाजा खोला जाता है। पुलिस को लग रहा था कि अब यहाँ कोई भी जिंदा चीज नहीं बची होगी, लेकिन जैसे ही वो अंदर आकर Kaleb और उसके साथियों को देखते हैं तो उन्हें अरेस्ट कर लिया जाता है। पुलिस वाले इन्हें जल्द ही मार देते। यहाँ पुलिस बिल्डिंग में से एक और आदमी को भी पकड़ कर लेकर आती है जो इस वक्त इन्फेक्टेड भी हो चुका था। Kaleb यहाँ पुलिस वालों से लड़ने लग जाता है कि हमें बचाने के बजाय हमें मारने की कोशिश की जा रही है, ये कौन सा इंसाफ है। जिस पर पुलिस इंस्पेक्टर सबको बताते हैं कि ये मकड़ियाँ बहुत जहरीली हैं, इन्होंने जिन इंसानों को भी काटा है वो भी इन्फेक्टेड हो चुके हैं और अगर ये इन्फेक्शन यहाँ से बाहर निकल गई तो पूरा का पूरा मुल्क इससे खतरे में पड़ जाएगा और हम ऐसा होने नहीं दे सकते। अब कुछ ही देर में Kaleb उसकी सिस्टर और उसकी फ्रेंड को भी मार दिया जाता, लेकिन तभी वो आदमी जो यहाँ पे जख्मी था वो इन सबको बताता है कि इनके पिछले रूम में बहुत सी स्पाइडर्स अभी भी जिंदा है। वो उन लोगों से कहता है कि तुम लोग इन्फेक्टेड नहीं हो, तुम लोग अपनी जान बचाकर यहाँ से बाहर जा सकते हो और ऐसे दुनिया को भी कोई खतरा नहीं होगा। वो उनकी मदद करने को यहाँ इसलिए तैयार था क्योंकि वो खुद मरने वाला था। यहाँ वो पुलिस को चकमा देते हुए वो दरवाजा खोल देता है जिसके अंदर बहुत सी मकड़ियाँ थी। इनका साइज इतना बड़ा था जैसे एक डॉग का साइज। इनके बाहर निकलते ही पुलिस और सोल्जर सभी इनके ऊपर गोलियां चलाना शुरू कर देते हैं। कोई उनके ऊपर जहरीला स्प्रे कर रहा था तो कोई उन्हें मार रहा था। जिस वक्त पुलिस वाले इनको मारने में बिजी थे, Kaleb उसकी बहन और उसकी फ्रेंड यहाँ से निकलने में कामयाब हो जाते हैं। बाहर बहुत सी वैन खड़ी थी जिसमें से एक वैन में ये लोग बैठ चुके थे। हालांकि उनकी इस वैन के आगे भी एक स्पाइडर आ जाता है, लेकिन ये उसे कुचलते हुए आगे बढ़ जाते हैं। जिसके बाद अब सीन कट होता है और हमें कुछ अरसे बाद का सीन दिखाया जा रहा है। पता चला है कि Kaleb, उसकी सिस्टर और उसकी फ्रेंड वहां से जिंदा बचने में कामयाब हो गए थे, लेकिन अब आज गवर्नमेंट उनकी उस बिल्डिंग को तबाह कर रही थी जहां उन्होंने पूरा बचपन गुजारा था। हम देखते हैं कि Kaleb के पास अभी भी सीक्रेटली एक स्पाइडर मौजूद है जिसे उसने सबसे छुपा कर बहुत ही ख्याल से रखा हुआ था और इसको ही दिखाते हुए ये कहानी यहाँ खत्म हो जाती है।